अभी तक आपने astro tak को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। अपना हो या फिर हो किराए का घर, गृह प्रवेश पर कभी ना पहने ऐसे पांच तरह के कपड़े। नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर श्रीपति त्रिपाठी। घर बनाना सभी का सपना होता है। हर कोई चाहता है कि उसका एक सपना का घर हो, लेकिन हर किसी की किस्मत में अपना घर नहीं होता। कई लोग तो ऐसे होते हैं जो उम्र भर मेहनत करते रह जाते हैं, लेकिन उनका सपना अपना घर नहीं बन, बन पाता। लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि वह अपना घर होने पर भी व्यक्ति को घर से जुड़े वास्तु शास्त्र का ध्यान रखना चाहिए। जैसे आपका घर किराए का हो या फिर अपना, लेकिन गृह प्रवेश के दौरान आपको कुछ कपड़ों को पहनने से परहेज करना चाहिए, क्योंकि ये कपड़े शुभ नहीं माने जाते हैं। आइए जानते हैं गृह प्रवेश के दौरान आपको कैसे कपड़े पहनने से परहेज करना चाहिए। काले रंग के वस्त्र कभी न पहने। ध्यान रखें, वास्तु शास्त्र के नियम के अनुसार गृह प्रवेश के दौरान काले कपड़े पहनने से बचना चाहिए, क्योंकि काले रंग को नकारात्मक ऊर्जा से जोड़कर देखा जाता है। साथ ही काले रंग के कपड़े पहनने को दुर्भाग्य से जोड़कर भी देखा जाता है। काला रंग सभी रंगों का अवशोषित कर लेता है, मतलब सभी रंगों को अवशोषित कर लेता है। इसका अर्थ यह है कि सभी रंगों का अस्तित्व काले रंग में मिल जाता है। फटे हुए या कपड़े बिल्कुल ना पहने। कई लोग गृह प्रवेश की पूजा में अपने कपड़ों पर बिल्कुल ध्यान नहीं देते हैं। उन्हें लगता है कि घर की छोटी सी पूजा में घर पर पहनने वाले पुराने कपड़े पहन सकते हैं, लेकिन ध्यान रखना चाहिए कि वास्तुशास्त्र के अनुसार कई बार घर में पहनने वाले कपड़े घी से या फटे हुए हो सकते हैं। ऐसे में आपको ध्यान रखना चाहिए कि फटे हुए कपड़े न पहने, अन्यथा भाग्य का साथ कम मिलता है। गंदे कपड़ों से रहें दूर। आपके घर में जिस दिन गृह प्रवेश है उस दिन आपको स्नान करने के बाद धुले हुए साफ कपड़े ही पहनने चाहिए। आप अगर सुबह से भाग दौड़ या कामकाज में लगे हुए हैं और जिसकी वजह से आपके धुले हुए कपड़े भी गंदे हो गए हैं, तो आपको गृह प्रवेश के दिन या गृह प्रवेश मुहूर्त के समय फिर से कपड़े बदल लेने चाहिए। वह कपड़े बिल्कुल नहीं धारण करने चाहिए। किसी दूसरे व्यक्ति के पहने हुए कपड़े न पहने। गृह प्रवेश के दौरान आपको कभी भी दूसरे व्यक्ति के कपड़े नहीं पहनने चाहिए। इससे नकारात्मक ऊर्जा घर में प्रवेश करती है। कोशिश करें कि जिस तरह नया घर आपका है उसी तरह कपड़े भी आपके नए ही हों, ना कि किसी दूसरे व्यक्ति के कपड़े हों या दिए गए कपड़े, मतलब दिया गया कपड़ा भी ना पहने। किसी मृत व्यक्ति के कपड़े ना पहने, ध्यान रखें। हिंदू धर्म में मान्यता है कि किसी व्यक्ति के मृत होने के बाद उसके कपड़े भी दान कर दिए जाते हैं, लेकिन कुछ लोग मृत व्यक्ति के कपड़े से बहुत स्नेह रखते हैं और उनकी यादों को संजो कर रखते हैं। गृह प्रवेश की बात करें तो आपको इस शुभ दिन किसी मृत व्यक्ति के कपड़े बिल्कुल नहीं पहनने चाहिए, इससे बचना चाहिए। यह प्रयास करना चाहिए कि यह दान कर दें। बहुत लोग मृत व्यक्ति का वस्त्र रख लेते हैं, पहन लेते हैं, पूजा पाठ में नहीं रखनी चाहिए, उसे बिल्कुल दान कर देना चाहिए। अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। नमस्कार।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए Astro Tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।